दोस्तों इस वीडियो में अन्बॉक्स करेंगे आइफोन 11 को इस बड़िया फोन के फीचर्स के बारे बात करेंगे साथ ही साथ इसका कैमरा कॉलिटी डिस्प्ले और परफॉर्मेंस भी चेक आउट करेंगे और अगर आप इतना महेंगा और बड़िया फोन लेने का सोच रह लाइए और रेगिलर वीडियो अपडेट्स के लिए बेल आइकन जरूर दबाएए दोस्तों मैं हूँ मनू आपका शॉपिंग बंदू लगे हाथ शुरू करते हैं जरांड़ी खली में सहोना महें अजबेपना जरूर को का於 शर तुरूर्ण्ड़्स दिखे। obsbl बंखकर अले में पिखे। कि वहाँ आपका के ही फोसाई दोसो बॉक्स में आपको एरपॉट्स मिल जाते हैं यह एरपॉट्स वायर्ड हैं साथी साथ कुछ लिटरेचर मिल जाता है एक हलका पॉलका यूजर मैनुल भी आपको देखने को मिल जाएगा दो एपल के स्टिकर्स देखने को मिल जाते हैं यहां पर आपको यूईस भी केबिल आजाता है एक 5 वोट का चार्जर आजाता है जिसमें ग्विक चार्ण ồiटी नहीं है फोन के design के बारे मैं बात करें तो यहाँ पे आपको चारो तरफ aluminum का frame देखने को मिलता है जो काफी सुन्दर लगता है फोन के आगे और पीछे glass है जो इस फोन को काफी heavy बनाता है और साथी साथ काफी fingerprint भी attract करता है आप देख सकते हैं यहाँ पे काफी fingerprint आपको देख जाएंगे फोन के ऊपर हिस्से में आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं देखने को मिलेगा कोई भी buttons नहीं है यहाँ अगर हम यहाँ पे जाएं तो यहाँ पे आपको on and off का switch और साथी साथ इस switch से आप Siri को भी activate कर सकते हैं single sim slot के साथ आता है आप दूसरा sim भी डाल सकते हैं लेकिन दूसरा sim east sim होगा basically नीचे देखे तो यहाँ पे आपको stereo speakers देखने को मिल जाते हैं और primary mic भी देखने को मिल जाता है साथी साथ अगर हम इस side देखे इस phone के तो यहाँ पे आपको volume rockers देखने को मिल जाते हैं आपे down keys और साथी साथ यहाँ पे इस button से आप इस phone को silent भी कर सकते हैं dual camera setup है back में 12 megapixel lenses हैं जिस पर से एक lens ultra wide angle lens है true tone flash पे साथ आता है और secondary mic भी आप देख सकते हैं यहाँ पे apple का logo बहुत ही सुन्दर लगता है center of the phone में अगर हम front के बारे बात करें तो यहाँ पे काफी decent size notch देखने को मिल जाता है जो मेरे हिसाब से इतना अच्छा नहीं दिखता है लेकिन है इस phone में उपर आपको speaker दिख जाएगा साथी साथ यहाँ पे 12 megapixel का front camera भी है iPhone 11 में आपको liquid retina display देखने को मिलेगा basically यह LCD display है 1400 is to one का contrast ratio है लेकिन अगर हम brightness के बारे में बात करें तो करेंबन 600 nits की brightness मिल जाती है इस phone में काफी bright हो जाता है यह phone एक video देख लेते हैं यहाँ पे full HD plus का display है लेकिन अगर हम देखें तो यहाँ पे आपको काफी बढ़िया देखने को मिल रहा है LCD screen है लेकिन अगर आप इसे कोई भी LED screen से compare करें तब यह आप पता नहीं कर पाएंगे कि LED और LCD में difference किया क्योंकि यह screen बहुत ही बढ़िया है परफॉर्मेंस में यह phone बिलकुल भी निराश नहीं करता है PUBG, Call of Duty जैसे गेम्स आप high settings में easily खेल सकते हैं camera में काफी options दे रखे हुए हैं आप wide angle का भी बहुत बढ़िया तरीके से इस्तवाल कर सकते हैं साथी साथ आप back camera से slow-mo videos और time lapses भी निकाल सकते हैं 4K की video recording आप कर सकते हैं यहाँ पे तो बहुत बढ़िया बढ़िया options दे रखे हैं back camera में तो यह कुछ samples है जो मैंने इस phone से खीचे हैं अगर आप यह पहला image देखे तो काफी details capture हुई है मैं से जितना भी zoom in कर रहा हूं आप देख सकते हैं काफी details capture हुई है यहाँ पे साथ अगरला photo देखे तो यहाँ पे wide angle यूज किया हुआ है यहाँ पे भी काफी details हैं कहीं पे distortion नहीं दिखेगा आपको यहाँ पे मैंने portrait mode यूज किया है और आप देख सकते हैं पीछे का जो object है बहुत ही blur हुआ है तो बहुत बड़िया portrait mode है इस phone का अगला photo basically आपको colors दिखाएगा काफी natural colors यह capture करता है कहीं पे भी आपको नहीं लगेगा कि artificial colors यह capture हुए दोस्तों front camera भी आपको wide angle का option देता है आप देख सकते हैं लेकिन यहां पे एक बात है अगर आप video mode में जाते हैं तो वह option यहां हट जाता है यह सिर्फ photo mode में है यह आपको video mode में नहीं देखने को मिलेगा तो अगर आप इसे vlogging में यूज करने वाले है तो आपको wide angle यहां पे नहीं देखने को मिलने वाला है यह है front camera के कुछ samples आप देख सकते हैं काफी decent picture quality है थोड़ा सा distortion हो रहा है अगर हम इसे zoom in करते हैं तो फिर भी ठीक है मैं इतना high quality नहीं कहूंगा इसने यहां पे अगर मैं यह वाला photo देखू तो यहां पे मैंने wide angle use किया हुआ है तो semi length पे था camera mobile लेकिन यहां पे थोड़ा सा ज्यादा angle आपको मिल जाता है थोड़ा से ज्यादा capture हो जाता है तो यह एक अच्छी facility दी होई है photos में लेकिन जैसे कि मैंने कहा यह आपको वीडियो में नहीं देखने को मिलेगा तो यह था iPhone 11 का overview और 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 यह phone मुझे बहुत बढ़िया लगा है performance वाइस तो यह सवाल जैसे कि मैंने का सवालाक वाले phone को बीट कर रहा है और 65,000 में अगर आपको यह phone मिल रहा है और अगर आपको एक iPhone लेना ही है तो आप iPhone 11 जरूर जाके ले सकते हैं तो iPhone 11 तो देख लिया लेकिन जैसे कि मैंने पहले कहा था अगर आप इतना बढ़िया महेंगा phone लेने का सोच चलिए इसे भी unbox करते हैं और देखते हैं हमारे iPhone पर यह कैसे बैठता है दोस्तों तो यह है Spigen का cover और आप देख सकते हैं यहाँ पर Spigen की branding दे रखी हुई है साथी साथ कुछ ऐसा ही दिखने वाला है cover यहाँ पर photo भी दे रखा हुआ है पीछे देखे तो यहाँ पर MRP दी ह यह है 1699 लेकिन यहाँ पर Amazon में आपको यह सस्ते में मिल जाता है मैंने description में लिंक्स डाल दिया आप जाके checkout कर सकते हैं made in South Korea यह important चीज़ है यह made in South Korea तो बढ़िया होता है South Korea की चीज़े तो अच्छी होती ही है तो let's hope यह भी अच्छा हो box में और कुछ भी नहीं है तो cover है तो यह है Spigen का cover looks में काफी decent है काफी लोगों को fancy cover पसंद आता है तो यह इतना fancy नहीं है लेकिन protection आपको बहुत बढ़िया देगा और लगी रहा है आपको चारों तरफ से protection मिल जाएगा और यह थोड़ा सा bum भी है camera को बचाने के लिए तो देख लेते हैं यह अभी phone पे कैसा बैठता है और तो कुछ नहीं है इसमें बताने लाहिक बस यही मैं कहूंगा कि यहां पे मुझे काफी बढ़िया feel आ रहा है काफी strong लग रहा है और definitely मुझे confidence से मैं अपने phone को use कर पाऊंगा क्योंकि मुझे पता है कि यह cover मेरे phone को damage नही को भी अच्छा कासा protection है तो यह अच्छी चीज है क्योंकि यहां पर camera थोड़ा सा उब्रा हुआ है तो अगर आप table पर रखेंगे तो थोड़ा सा problem हो सकता है लेकिन अभी बिल्कुल भी wobble नहीं हो रहा है तो यहां पर आपको बहुत बढ़िया protection मिल रहा है चारो तरफ protection है 360 degree protection है आप आगे भी देखेंगे तो यहां पर भी protection है तो अगर आपका phone ऐसे गिरता है ऐसे गिरता है तो कुछ नहीं होने वाला है ऐसे भी गिरता है usually phones जब तिर्चे गि रुपीज में आपको ये कवर मिलता है 999 में मुझे कवर मिला तो 1000 रुपए का कवर है तो अगर आप 60, 65,000 का फोन ले रहे हैं तो 1000 रुपए का कवर तो बनता है मेरे साब से अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों का शेर कीजिए और जो लोग नए हैं जो हमारे साथ अभी तक जोड़े हुए नहीं हैं नीचे दिया हुआ लाल सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए और हमारे साथ जोड़ चाहिए और रेगिलर वीडियो अपडेट्स के लिए बैल आइकन भी जरूर दबाईए फिर में लेगे कुछ नए वीडियो में जैसे कि मैं आमेशा कहता हूँ स्टे हल्दी स्टे मोडिवेटेड जैहें